ये आज का जो ये प्रोग्राम है ये तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे, आशा नहीं मिटाना नामो निशा हमारा, बातिल से दबने वाले ऐ आसमां नहीं है हम, सौ बार कर चुका है तू इम्तिहान हमारा। मैं बहुत ही अदब के साथ अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान फ़ज़ीलतुश शेख हज़रत मौलाना डॉक्टर अब्दुल गफ़्फ़ार साहब सल्फ़ी बनारसी हफ़िज़हुल्लाह से मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि शेख आप तशरीफ़ लाएँ और हालात हाज़रा के तनाज़ुर में हम तमाम सामीन और सामियात से ख़िताब फ़रमाएँ।
अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु। व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। या अय्युहल्लज़ीना आमनु इत्तकुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिही व ला तमूतुन्न इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। या अय्युहन्नासु इत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा व खलक़ मिन्हा ज़ौजहा व बत्त मिन्हुमा रिजालन कसीरन व निसाआ वत्तकुल्लाहल्लज़ी तसाअलून बिही वल अरहाम इन्नल्लाह कान अलैकुम रक़ीबा। या अय्युहल्लज़ीना आमनु इत्तकुल्लाह वक़ूलू क़ौलन सदीदा युस्लिह लकुम अअमालकुम व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम व मन युतिइल्लाह व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा।
अम्मा बाद फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्ल मुहदसतिन बिदअह व कुल्ल बिदअतिन ज़लालह व कुल्ल ज़लालतिन फिन्नार। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरून बिल मारूफि व तनहौना अनिल मुनकरि व तुमिनून बिल्लाह। वक़ाल तआला फ़ी मक़ामिन आखर वला तहिनू वला तहज़नू व अंतुमुल अअलौन इन कुंतुम मुमिनीन। आह जाती है फलक पर रहम लाने के लिए, आह जाती है फलक पर रहम लाने के लिए, बादलों हट जाओ दे दो राह जाने के लिए। ऐ दुआ हाँ अर्ज़ कर अर्शे इलाही थाम के, ऐ दुआ हाँ अर्ज़ कर अर्शे इलाही थाम के, ऐ खुदा रुख फेर दे अब गर्दिशे अय्याम के, ऐ खुदा रुख फेर दे अब गर्दिशे अय्याम के। रहम कर अपने न आईने करम को भूल जा, रहम कर अपने न आईने करम को भूल जा, हम तुझे भूले हैं लेकिन तू न हमको भूल जा। खल्क के रांदे हुए दुनिया के ठुकराए हुए, खल्क के रांदे हुए दुनिया के ठुकराए हुए, आए हैं अब तेरे दर पर हाथ फैलाए हुए। खार हैं बदकार हैं डूबे हुए ज़िल्लत में हैं, खार हैं बदकार हैं डूबे हुए ज़िल्लत में हैं, कुछ भी हैं लेकिन तेरे महबूब की उम्मत में हैं, कुछ भी है लेकिन तेरे महबूब की उम्मत में हैं। हक परस्तों की अगर की तूने दिल जोई नहीं, हक परस्तों की अगर की तूने दिल जोई नहीं, ताना देंगे बुत के मुस्लिम का खुदा कोई नहीं, ताना देंगे बुत के मुस्लिम का खुदा कोई नहीं। हज़रत उलमाए किराम, मोहतरम बुज़ुर्गों, नौजवान साथियों, माँ और बहनों, प्यारे बच्चों, इस वक्त हम और आप नस्सोपुर की इस मस्जिद में सख्त सर्दी के मौसम में जमा हुए हैं। मकसद है हालात के मुताबिक हम सब अपना जायज़ा लें और अपने ईमान और अपने अकीदे में, अपने अमल में जो कोताहियाँ हैं उन पर गौर करके उनकी इस्लाह की कोशिश करें। प्रोग्राम मगरिब बाद ही होना था, लेकिन कुछ वजूहात की बिना पर मुझे पहुंचने में काफ़ी ताख़ीर हुई, जिसकी बिना पर प्रोग्राम इशा के बाद मुंतकिल हो गया। और अभी आपने तौहीद की अज़मत पर हमारे इंतहाई बुज़ुर्ग शेख नसीम सलफ़ी हफ़िज़हुल्लाह से एक बड़ा मुअस्सर ख़िताब समाअत किया। अल्लाह ताला हम सबको तौहीद की हिफाज़त की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। हालात क्या हैं, क्या कुछ हो रहा है, मुल्क की तस्वीर किस तेज़ी से बदल रही है, सारी चीज़ें आपके सामने आईने की तरह साफ़ हैं। हकीकत यह है कि अब अल्लाह ताला ने हमें और आपको एक मौका दिया है। हमें और आपको हमेशा जब मुश्किलात आएँ, जब परेशानियाँ आएँ, तो हमें अपने प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबे किराम की ज़िंदगियों का मुताला करना चाहिए। अल्लाह के नबी ने जब इस्लाम की तबलीग शुरू की मक्के में, अकेले खड़े हुए आप, पूरा मक्का मुशरिक था, पूरा मक्का शिरक का अड्डा था, अल्लाह का घर खाने काबा बुतों से भरा हुआ था।
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पूरा खानदान उसी बुत परस्ती में मुब्तला था। उस माहौल में अल्लाह के नबी खड़े हुए और आपने तौहीद की दावत दी, इस्लाम की दावत दी। और जब आपने ये दावत दी तो ऐसा नहीं है कि लोगों ने फूल के माले पहनाया, बड़े कांटे आपकी राह में बिछाए गए, बड़ी मुखालफतें हुई, बड़े दर्द सहे आपने, खून बहा आपके चेहरे से, ताइफ में पत्थर खाए आपने, घर और वतन से निकलना पड़ा, अपने खानदान और अपने घर के लोग दुश्मन हो गए, जंग के मैदान में लड़ने के लिए आए, ये सारी चीजें हुई, मगर अल्लाह के रसूल मायूस नहीं हुए। आपके सहाबे किराम जब मदीना पहुंचे तो इस हाल में पहुंचे कि बेसरो सामान थे, ना इस बात की गारंटी है कि मदीना जाके हमको खाने को क्या मिलेगा, पहनने को कपड़ा मिलेगा कि नहीं, सर ढांपने को छत मिलेगी कि नहीं। मगर सहाबे किराम बेचैन नहीं हुए, सहाबे किराम परेशान नहीं हुए, क्योंकि उन्हें पता था कि हमारे पास दुनिया की सबसे बड़ी दौलत ईमान की दौलत हमारे पास मौजूद है, और ये दौलत अगर है दुनिया की कोई ताकत हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। मेरे भाइयों, इस वक्त मुल्क में जो हालात हैं, हमारे और आपके सामने अपॉर्चुनिटी है, मौका है, हम जीरो से शुरुआत करेंगे। ये मुल्क हमारा है, इस मुल्क की आज़ादी के मौके पर हमारे मुल्क के बड़े अजीम रहनुमा थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, उन्होंने कहा था ये मुल्क हमारा है और इस मुल्क के मुस्तकबिल का कोई फैसला हमारी आवाज़ के बगैर अधूरा है। इस मुल्क में आज हम करोड़ों की तादाद में हैं, आज भी यहां लाखों करोड़ों मस्जिदें हैं, ये अलसला की आवाज़ें बुलंद हो रही हैं। अब हमें और आपको जीरो से उठ के खड़े होना है और हमें अपनी जिम्मेदारियों को, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझना है कि हम क्या थे और क्या हुए। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने जहां हमारा मकाम हमें बताया, वहीं हमारी ड्यूटी भी हमें बताई। अगर हमें इस बात का फख्र हासिल है, अगर हमारे लिए ये शर्फ की बात है, हमारे लिए ये ऑनर की बात है, सम्मान की बात है कि हम अल्लाह के आखिरी नबी की उम्मती हैं, तो अल्लाह ताला ने इस सम्मान और इस ऑनर का जिक्र करने के बाद हमारी एक जिम्मेदारी भी हमको याद दिलाई।
कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, ऐ मुसलमानों तुम दुनिया की सबसे बेहतरीन कम्युनिटी हो, तुम दुनिया के सबसे बेहतरीन कौम के लोग हो, तुम दुनिया की सबसे बेहतरीन उम्मत से ताल्लुक रखते हो, तुम खैर उम्मत हो, तुम दुनिया की सबसे बेस्ट कम्युनिटी हो, सर्वोत्तम समाज हो। उखरिजत लिन्नास, तुम्हें इंसानियत के लिए निकाला गया है, तुम्हें अल्लाह ने बनाया है, तुम्हें पैदा किया गया, तुम मानवता को, इंसानियत को कुछ देने के लिए आए हो। तामुरून बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, तुम भलाई का हुक्म देने के लिए दुनिया में आए हो, तुम्हारे जरिए दुनिया के अंदर अच्छी बातें फैलेंगी, भलाइयां फैलेंगी, खैर फैलेगा, मारूफ फैलेगा। व तनहौना अनिल मुनकर, और तुम बुराइयों से रोकने वाले और बुराइयों को दुनिया से खत्म करने के लिए भेजे गए हो। व तुमिनूना बिल्लाह, और सबसे बड़ी बात यह कि तुम अल्लाह ताला के ऊपर ईमान रखने वाली कौम हो, शर्मगाहों की इबादत करने वाली, हर ताकत के आगे झुक जाने वाली, हर पावर के आगे सजदा करने वाली कौम वो तुम्हें जेर नहीं कर सकती। तुम तौहीद वाले हो, तुम एक अल्लाह के आगे सर झुकाने, वतुमिनूना बिल्लाह, तुम्हारे पास अल्लाह के ऊपर ईमान की ताकत है। मेरे भाइयों, हालात बहुत मुश्किल हैं, इंसाफ के सारे मेयार बदले जा चुके हैं, कानून का जो दुरुपयोग हम देख रहे हैं, देख करके उसको दिल गमगीन है। मगर हम एक बात याद रखें मेरे भाई, हमें इन हालात में भी मायूस नहीं होना है। मेरे नबी ताइफ में पत्थर खाते वक्त भी मायूस नहीं हुए। फरिश्ता आकर के कहता है, हजरत जिब्रील कहते हैं कि अल्लाह के नबी आप इजाजत दें, इन ताइफ वालों को दोनों पहाड़ों में रख के पीस दिया जाए। पहाड़ों का फरिश्ता आपसे इजाजत मांग रहा है। अल्लाह के रसूल ने क्या जवाब दिया? अल्लाह के रसूल ने जो जवाब दिया उसके अंदर दो सबक है हमारे लिए। एक सबक तो यह है कि आप रहमत हैं, पत्थर बरसाने वालों के लिए भी आपके हाथ में पत्थर नहीं है। सलाम उस पर कि जिसने जख्म खाकर फूल बरसाए, सलाम उस पर कि जिसने जख्म खाकर फूल बरसाए। आपने ताइफ में पत्थर बरसाने वालों के लिए भी बद्दुआ नहीं की और पहाड़ों के फरिश्ते को इजाजत नहीं दी कि तुम इनको पहाड़ों में रख के पीस दो। आपने जवाब दिया, बल अर्जू अन युखरिजल्लाहु मिन अस्लाबिहिम मन याबुदुल्लाह वहदहू ला शरीक ला।
ऐ जिब्रील, ये ताइफ वाले आज ईमान नहीं ला रहे हैं, कोई बात नहीं, मुझे उम्मीद है इनकी आने वाली नस्लें एक अल्लाह के ऊपर ईमान लाएंगी। आज तो ये मोहम्मद रसूलुल्लाह को तकलीफ पहुंचा रहे हैं, कल आने वाली इनकी नस्लें मोहम्मद रसूलुल्लाह के लिए जान देने वाली बन जाएंगी। और चश्मे फलक ने वो मंजर भी देखा कि वही ताइफ के कबीले सकीफ, उसमें बड़े बड़े सहाबा उस कबीले में पैदा हुए और उस कबीले के लोग सब, सब मुसलमान हो गए। वो ताइफ का वो इलाका जहां पत्थर बरसाए गए नबी पर, एक वो दौर भी आया जब पूरा वो इलाका इस्लाम की आगोश में आ गया। तो मेरे भाई, मेरे नबी मायूस नहीं हुए और हमें आपको हमें और आपको ये सबक दिया कि मायूस न हो। एक दौर था तातारी पूरी इस्लामी दुनिया के लिए अजाब बन करके आए थे। तातारियों ने वो हालात पैदा किए थे कि दरियाए दजला का पानी या तो लाल नजर आ रहा था या काला नजर आ रहा था। लाल इसलिए नजर आ रहा था कि मुसलमानों के खून की वजह से वो लाल था, और काला इसलिए था कि मुसलमानों की बड़ी बड़ी लाइब्रेरियों और किताबों को जला करके उनकी उन किताबों को दरियाए दजला में फेंका गया था। मगर उन्हीं तातारियों को अल्लाह ने ईमान की तौफीक बख्शी। और फिर वही इस्लामी हुकूमत और इस्लामी खिलाफत का एक बड़ा सुनहरा बाब उनके जरिए कायम हुआ, और जिनको हम उस्मानी खुलफा कहते हैं वो उन्हीं की नस्ल में से पैदा हुए मेरे भाइयों। और अल्लामा इकबाल कहते हैं, है अया है अया फितने तातार के अफसाने से, है अया फितने तातार के अफसाने से, पासबां मिल गए काबे को सनम खाने से। अल्लाह जब चाहे सनम खाने से भी अपने काबे की हिफाजत करने वाले पासबानों को पैदा करने पर कादिर है। हमारी क्या औकात है मेरे भाई। इस मुल्क में हमने इस मुल्क के कानून को न कभी तोड़ा है न तोड़ेंगे इंशाअल्लाह। हमने इस मुल्क की अदालत और इस मुल्क की अदलिया और इस मुल्क के कानून पर हमेशा अपना भरोसा जाहिर किया, क्योंकि हमने जब इस मुल्क के हम जब शहरी और सिटीजन हैं तो इस मुल्क के सिटीजन होने के नाते हमारे नबी की तालीम यह है, अल मोमिनूना अला शुरूतिहिम। मुसलमान जहां भी होता है अपने एग्रीमेंट का, अपने वादे का पाबंद होता है। इस मुल्क का संविधान, इस मुल्क का आईन, इस मुल्क का कॉन्स्टिट्यूशन जो मुतालबात एक शहरी से करता है, मुसलमान उन मुतालबात पर खरा उतरने के लिए तैयार है। मगर मेरे भाइयों, इन हालात में हमें और आपको एक मौका मिला है। हम टटोले अपने आप को, पानी कहां मर रहा है, कमी कहां पैदा हुई कि वो मुसलमान जो इस मुल्क में बड़ी इज्जत और शान और शौकत से रहा करते थे और इस मुल्क का चप्पा चप्पा और नगर नगर और गली गली और करिया करिया मुसलमानों की अजमत का गवाह था, आज इस मुल्क में मुसलमान इस कदर जलील और रुसवा क्यों हो गया?
आज मुसलमान इंसाफ के लिए गुहारे लगाने के लिए इंसाफ के अड्डों पर जाकर के खड़ा है बेबस। ये हालात क्यों पैदा हुए, इस पर हमें और आपको गौर करने की जरूरत है। जब हम गौर करते हैं तो हमें सबसे पहला जो पानी मरता हुआ नजर आता है, जो सबसे बड़ी कमी हमें नजर आती है, मुसलमान अपनी आइडेंटिटी, अपनी पहचान, अपनी जो उसकी सबसे बड़ी पहचान है तौहीद, उसको आज खो रहा है। और मुसलमान क्या समझता है, साहब हम दूसरों की नजर में अच्छे हो जाएंगे, हम उनके बुतों के आगे सजदा कर लेंगे, वो हमें अपना लेंगे। नहीं साहब, वो तब भी आपको नहीं अपनाएंगे। फिल्म इंडस्ट्री के बहुत बड़े मशहूर खान साहब हैं, अभी इस बुत खाने के लिए उन्होंने पांच करोड़ का चंदा दिया, इस उम्मीद में कि शायद बुलावा मुझे भी आ जाए, मगर खान साहब को बुलावा नहीं भेजा गया। और जब खान साहब के बेटे पर मुसीबत आई तो मीडिया ने वैसे ही ट्रोल किया, वैसे ही सुलूक किया जैसे एक आम मुसलमान के साथ करता है। मुसलमान नाम का भी आज जो है हमारे मुल्क की मीडिया में एक बस नाम भी अगर मुस्लिम आ जाए तो फिर उसको लेकर के वो तमाम हथकंडे अपनाए जाते हैं जो एक आम मुसलमान के साथ अपनाए जाते हैं। हमने इस इन तमाम हालात में बड़े बड़े दस्तार वालों को और बड़े बड़े दाढ़ी वालों को हमने उनके ईमान को बिकते हुए देखा। हमने चंद सिक्कों के एवज और कैमरे की चंद तस्वीर के एवज और चंद सरकारी तोहफों के एवज उनको अपने ईमान और अपने ज़मीर का सौदा करते देखा। तो हमने अयोध्या के उस बूढ़े का बयान भी देखा जो उसी उसी अल्लाह के घर के पड़ोस में रहता है जिस अल्लाह के घर को मिसमार कर दिया गया। उस बूढ़े चचा का वो ईमान भरा जवाब भी हमने देखा। उसने कहा कि वो मुसलमान हो ही नहीं सकता है जो किसी और गैर के दर पे जाके सर झुका दे। मुसलमान वो है जो अपने ईमान और इस्लाम पर बरकरार रहे। मुझे मालूम नहीं वो चचा कितने पढ़े लिखे हैं, मगर उनका ईमान, उनका जवाब, उनके कैमरामैन के सामने और रिपोर्टर के सामने उनका वो जवाब और बयान ये बताता है कि ईमान की रमक उनके सीने में बाकी है। मेरे भाई, ये फितनों का दौर है मेरे भाई। यहाँ ईमान एक Rashan Card के जरिए बिक जाता है। यहां एक मुसलमान लड़की मोहब्बत और प्यार के सुनहरे जाल में फंस करके अपने ईमान का सौदा कर लेती है। और इन हालात में हमें अल्लाह के रसूल की वो हदीस याद आती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, बादिरू बिल अमाल फितनन, उस वक्त के अमल, उस वक्त के आने से पहले नेकी करने में जल्दी करो ए मेरी उम्मत के लोगों। कक़ितइल लैलिल मुस्लिम, जब इतने फितने पैदा होंगे जैसे अंधेरी रात में आसमान पे सिर्फ अंधेरा ही अंधेरा नजर आता है, इतने फितने नजर आएंगे कि दीन की असली शक्ल तुम्हें नजर नहीं आएगी। युस्बिहुर रजुलु मुमिनन व युमसी काफिरा, सुबह को एक इंसान मोमिन होगा, शाम होते होते काफिर हो जाएगा, और शाम को एक इंसान मोमिन होगा और सुबह को हो, सुबह होते होते काफिर हो जाएगा।
अपने ईमान की हिफाजत करो मेरे भाई, अपनी तौहीद की हिफाजत करो। अरे हम कमजोरों के पास क्या है? यही तो एक दौलत है, यही तो एक पूंजी है। कल कयामत के दिन मेरा रब पूछेगा क्या लेके आए। हमारे पास नमाजों में तो कोताहियां हैं, हमारे पास रोजों में कोताहियां हैं, हमारे पास आमाल में कोताहियां हैं। अगर हमारे पास ये तौहीद की पूंजी भी न रहेगी तो हम कहां जाएंगे मेरे भाई। इस तौहीद को संभाल के रखो मेरे भाई, कयामत के दिन ये पूंजी हमारे काम आएगी, ये कैपिटल हमारे काम आएगी। इन्नल्लज़ीना कफ़रू व मातू व हुम कुफ़्फ़ारुन फलन युक़बल मिन अहदिहिम मिलउल अर्ज़ि ज़हबा। अल्लाह फरमाता है कल कयामत के दिन वो लोग जो ईमान के बगैर दुनिया से चले गए, जो तौहीद के बगैर दुनिया से चले गए, कल कयामत के दिन वो आएंगे और ज़मीन भर के सोना दे करके अल्लाह से रिक्वेस्ट करेंगे, अल्लाह हमको अज़ाब से बचा ले। अल्लाह फरमाता है फलन युक़बल मिन अहदिहिम मिलउल अर्ज़ि ज़हबा, ज़मीन भर के सोना भी तुम लेके आ जाओ लेकिन तौहीद तुम्हारे पास नहीं है, ईमान तुम्हारे पास नहीं है, तो ज़मीन भर के सोना भी कबूल नहीं किया जाएगा। और ये बात याद रखो, समाज नहीं सुधर सकता जब तक अकीदे की इस्लाह ना हो। जिस समाज में गैरुल्लाह के दर पे सर झुकाए जाते हों, जिस मुआशरे में अल्लाह के अलावा किसी और का डर दिलों में मौजूद हो, जिस मुआशरे में अल्लाह के सिवा किसी और से उम्मीदें लगाई जाती हो, जिस मुआशरे में अल्लाह के अलावा किसी और के नाम से कुर्बानियां हो रही हो, वो समाज कभी सुधर नहीं सकता है, उस समाज की कभी इस्लाह नहीं हो सकती है। क्यों? हमें मामूली सर्दी जुकाम हो और उसके साथ हमें कोई बड़ी बीमारी हो, एक इंसान है उसको कोई बड़ी बीमारी है, अल्लाह ना करे, अल्लाह हम सबकी हिफाजत करे, किसी को कोई बड़ी बीमारी हो गई तो वो सर्दी और ज़ुकाम के इलाज के चक्कर में नहीं पड़ेगा, पहले वो उस मूजी और बड़े मर्ज का इलाज कराएगा। कैंसर का मरीज पहले कैंसर के हॉस्पिटल में जाएगा, टी बी का मरीज पहले टी बी के डॉक्टर के पास जाएगा, हार्ट अटैक से जो इंसान दिल की बीमारी में मुब्तला है वो किसी कार्डियोलॉजिस्ट से मिलेगा। कोई बड़ी बीमारी हो तो हम पहले उसका इलाज कराते हैं। मेरे भाइयों, समाज की सबसे बड़ी बुराई शिर्क है, समाज की सबसे बड़ी बुराई शिर्क है। अगर कोई समाज की इस्लाह का दावा करता है और कहता नहीं साहब हम अकीदों पर बात नहीं करेंगे, हम तौहीद पर बात नहीं करेंगे, हम शिर्क पर बात नहीं करेंगे, हम तो समाज की इस्लाह करने आए हैं, हम तौहीद पर बात नहीं करेंगे, याद रखो वो झूठा है वो इंसान, वो फ्रॉड है वो इंसान जो समाज की इस्लाह की बात करता है और अकीदे की बात नहीं करता, तौहीद की बात नहीं करता। नबियों ने, अल्लाह के पैगंबरों ने अपनी अपनी कौमों को सबसे पहले तौहीद की दावत दी है और सबसे पहले शिर्क से मना किया है। तौहीद के बगैर दुनिया में अमन और चैन कायम नहीं हो सकता मेरे भाई। अल्लज़ीना आमनू वलम यल्बिसू ईमानहुम बिज़ुल्मिन उलाइका लहुमुल अम्नु वहुम मुहतदून। मेरे बंदो, जब तक तुम ईमान के साथ साथ अपने ईमान को तुम शिर्क से नहीं बचाओगे तब तक तुम अमन चैन नहीं पा सकते, तब तक तुम हिदायत नहीं पा सकते। और ये कोई गलत फहमी में ना रहे कि साहब मुसलमान तो शिर्क नहीं कर सकता, क्यों साहब, मुसलमान क्यों नहीं शिर्क कर सकता? कहते अरे हम तो ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हैं। मैं आपको बताऊं, ला इलाहा इल्लल्लाह का जुबान से इकरार कर देने से कोई मुसलमान और मोमिन नहीं बन जाता, जब तक उस ला इलाहा इल्लल्लाह के माना और मतलब पर अमल ना करे। वरना अल्लाह को तो मक्का के मुशरिकीन भी मानते थे, हज करते थे, वो हज करते थे और हज जब करते थे खाने काबा का तो लब्बैक भी पढ़ते थे, मगर उनका लब्बैक क्या था? वो कहते थे लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीक लक इल्ला शरीकन तमलिकुहु व मा मलक। वो कहते थे ऐ अल्लाह मैं हाजिर हूं हज करने के लिए, उम्रा करने के लिए, ऐ अल्लाह तेरा कोई शरीक नहीं, मगर वो शरीक तेरा शरीक है जिसको तूने खुद हमारा शरीक बनाया है और तू उसका भी मालिक है। ये आज ये जिस मुशरिकीन मक्का जिस किस्म का शिर्क करते थे, आज मुसलमान इस किस्म के शिर्क में मुब्तला है और उसे एहसास नहीं। वो समझ रहा है साहब हम तो मुसलमान हैं, हम शिर्क नहीं कर सकते। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं उस वक्त तक कयामत नहीं आएगी जब तक मेरी हत्ता तलहक कबाइल मिन उम्मती बिल मुशरिकीन, मेरी उम्मत में से कुछ लोग मुशरिकों के साथ नहीं मिल जाएंगे। और अब तो शिर्क से भी आगे बढ़ के बात चल रही है। अब तो साहब शिर्क के, के अड्डों को प्रमोट किया जा रहा है और मुसलमान के घर में बुत बन रहे हैं और मुसलमान जो है बुतों, अभी बनारस का एक नौजवान, हमारे इलाके का एक नौजवान अभी बाईस मार्च के पहले लोगों को कार्ड बांट रहा था और उस कार्ड पर जो है वो एक बुत की तस्वीर बनी हुई थी और वो जो है उसको प्रमोट कर रहा था। अच्छे खासे हाजी साहब के घर का और हमारे अंसारी बरादरी का और हमारे इलाके का नौजवान था। ये हालात पहुंच चुके हैं मेरे भाई, हालात इस स्टेज पर पहुंच चुके हैं। अब अपने बच्चों और अपने नौजवान नस्ल को मेरे भाई उनके उनके ईमान और अकीदे की हिफाजत आपकी जिम्मेदारी है। याद रखो, हमारी कौम की नस्ल कुशी से खतरनाक उसके अकीदे को बर्बाद करने की कोशिशें हैं। और आज हमारे दुश्मनों की प्लानिंग यही है कि मुसलमान तो रहें मगर उनके अंदर दीन की गैरत बरकरार न रहे, उनके अंदर तौहीद की हमीयत न रहे, उनके अंदर दीन और अकीदा और ईमान नाम की कोई ऐसी नौजवान नस्ल तैयार हो जिसके अंदर दीन और ईमान नाम की कोई चीज़ बाकी न रहे। यही प्लानिंग है मेरे भाई, हमें और आपको इस प्लानिंग को समझना पड़ेगा। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब अपने लख्ते जिगर इस्माइल को और अपनी बीवी हाजरा को जब मक्का के बेआब हो गया सरजमीन पे छोड़ के जा रहे थे तो उन्होंने दुआ की थी अल्लाह से, वइज़ क़ाल इब्राहीम रब्बि इजअल हाज़ल बलद आमिना। इब्राहीम अलैहिस्सलाम दुआ करते हैं अल्लाह इस शहर मक्का को तो अमन वाला शहर बना दे। वजुनुबनी व बनी अन नाबुदल असनाम, और अल्लाह तू मुझे और मेरी औलाद को, मेरे बच्चों को तू हमेशा बुत परस्ती से बचाना। पैगंबर दुआ कर रहा है, अल्लाह के रसूल इब्राहिम अलैहिस्सलाम इमामुल मुवह्हिदीन दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह मेरी औलाद को बुत परस्ती से बचाना। अगर वो ये दुआ करते हैं तो हमारी और आपकी क्या हैसियत है मेरे भाई। हमें और आपको अपनी आने वाली नस्लों को बुत परस्ती से और शिर्क से बचाने की चिंता करना तो लाजिम और ज़रूरी है। कुरान कहता है कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, अपने आप को और अपने बच्चों को जहन्नम की आग से बचाओ। हम बड़ी मोहब्बत करते अपने बच्चों से, बड़ा प्यार करते अपने बच्चों से, हम अपनी फैमिली के लिए हम हर जी तोड़ कोशिश करते हैं। सख्त सर्दी के मौसम में भी मजदूर सुबह मजदूरी करने के लिए निकलता है, दुकानदार सुबह दुकान खोलने के लिए निकलता है, जॉब पर जाने वाला सुबह सुबह जॉब पर जाता है। क्यों? उसे अपने बाल बच्चों का पेट पालना है, उसे अपने परिवार को एक अच्छी जिंदगी देना है। अपने बच्चों के लिए हम क्या नहीं करते मेरे भाई। क्या हम गवारा करेंगे, क्या हम बर्दाश्त करेंगे कि कल अल्लाह हमें तो जन्नत में डाल दे, हमारे बच्चों और परिवार को जहन्नम की आग में डाल दे? हम कभी गवारा नहीं करेंगे। कुरान कहता अपने आप को और अपने बच्चों को जहन्नम की आग से बचाओ। मेरे भाइयों, ये पहला काम हमें करना है, हमें अपने आप को और अपने बच्चों को, अपने आने वाली नस्लों को शिर्क से बचाना है, तौहीद की हिफाजत करना है। और आगे बढ़िए, कुरान के साथ हमारा क्या ताल्लुक है? नौजवानों से सवाल करता हूं, किस किस के पास स्मार्टफोन है? सबका हाथ उठ जाएगा। मौलवी साहब आज के दौर में कौन ऐसा नौजवान है जिसके हाथ में स्मार्टफोन है? कौन कौन व्हाट्सएप चलाता है? सब चलाते हैं। कौन कौन फेसबुक चलाता है? सब चलाते हैं। इंस्टाग्राम पे किसकी किसकी आईडी है? आठ आठ साल के बच्चों की आईडी है। आप तो माशाअल्लाह नौजवान हैं। अब एक दूसरा सवाल करता हूं, आखिरी बार आपने कुरान को कब छुआ था? आखिरी बार आपने कुरान की तिलावत कब की थी? शायद रमजान के पहले, रमजान के बाद अभी तक नौबत नहीं आई। ये इस उम्मत का हाल है। मोबाइल आधा घंटा डिस्चार्ज हो जाए, नौजवान बेचैन हो जाता, पता नहीं किसके किसके मैसेज आए होंगे, पता नहीं किसके किसके पैगामात आए होंगे, जल्दी से मोबाइल चार्ज करूं, देखूं मेरे पोस्ट को कितने लोगों ने लाइक किया, मेरे मेरे स्टेटस को कितने लोगों ने देखा। यही फिक्र है। अल्लाह अकबर। इतनी फिक्र इस बात की हो जाती कि कल कयामत के दिन अल्लाह के यहाँ हमारा स्टेटस क्या होगा। जितना लोगों के लाइक के चक्कर में पड़े, अगर उतना अल्लाह अल्लाह तबारक व तआला की नजर में लायक बनने की कोशिश करते तो आज कहां से कहां पहुंच जाते मेरे भाई। ये कुरान अल्लाह का मैसेज है, ये आखिरी मैसेज है अल्लाह का, ये आखिरी किताब है। हाजा बलागुल लिन्नास, ये कुरान लोगों के लिए अल्लाह का पैगाम है। शाहरु रमज़ान अल्लज़ी उनज़िल फ़ीहिल कुरआन हुदल लिन्नास, ये कुरान रमज़ान के महीने में उतरा है, ये इंसानियत के लिए, मानवता के लिए हिदायत की किताब है। अल्लाह की हिदायत की किताब आपके पास है।
और आप उस किताब को खोल के पढ़ने की भी जरूरत महसूस नहीं करते। आपकी जवान बेटियां माशाअल्लाह कॉलेज में पढ़ रही हैं, कोई शिबली कॉलेज में पढ़ रही है, कोई गोरखपुर यूनिवर्सिटी से एम ए कर रही है। आपकी नौजवान नस्ल माशाअल्लाह पढ़ाई लिखाई में बहुत आगे है, मगर आपकी बच्चियों ने कुरान पढ़ा पढ़ा कैसे पढ़ा? रट्टू तोते की तरह पढ़ा। किसी हाफिज जी को बुला लिया, किसी मौलवी साहब को बुला लिया, पढ़ लिया पूरा तीसों पारा खत्म कर लिया। कुरान हमने एक अरबी टेक्स्ट की हैसियत से पढ़ लिया। कुरान का मजमून क्या है, कुरान का तर्जमा क्या है, कुरान की मीनिंग क्या है, कुरान हमसे क्या कहता है, हमारी नौजवान नस्ल को नहीं पता। हमारी लड़की पर्दा तो कर रही है, घर से निकल रही है, बुर्के में निकल रही है। उसकी मां ने सिखाया तू घर से निकल तो बुर्का पहन के निकल, बाप ने सिखाया बुर्का पहन के निकल, वो बुर्का तो पहन रही है, हिजाब कर रही है वो, मगर इस हिजाब का हुक्म क्यों दिया गया? ये पर्दा, कुरान में इस पर्दे का हुक्म क्यों क्यों दिया गया, उसकी हिकमत क्या है, उसकी मसलहत क्या है, ये आपकी बच्ची ने कभी नहीं जाना। तो नतीजा ये निकला कि कॉलेज में जाके बुर्का उतर जाता है, यूनिवर्सिटी में जाके बुर्का उतर जाता है, शादियों और पार्टियों में गैर महरम के आगे जाके बुर्का और नकाब उतर जाता है। तो कुरान से हमें मेरे भाइयों जुड़ना है। अल्लामा इकबाल ने बड़ी सच्ची बात कही थी, वो ज़माने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर और हम खार हुए तारिक कुरान होकर। कुरान से हमें अपने ताल्लुक को जोड़ना पड़ेगा। ये दिलों में जो सख्ती है, ये दिलों में जो कठोरता है, ये दिलों पर जो कुरान और हदीस का असर नहीं हो रहा है, क्योंकि कुरान से अपने दिलों को हमने दूर कर दिया है। और दिल का लॉक खोलने का अगर कोई ताला है तो वो कुरान, उसकी चाबी अगर कोई है तो कुरान है। अफला यतदब्बरून अल कुरान अम अला कुलूबिन अक़फालुहा, तुम कुरान पर गौर क्यों नहीं करते, क्या तुम्हारे दिलों पर ताला लगा हुआ है? कुरान से करीब आओ मेरे भाई। अल्लाह की कसम, सहाबे किराम, ताबईन इज़ाम और इस उम्मत के असलाफ इस कुरान को अपनी जिंदगी का मंशूर बनाए हुए थे। उनकी जिंदगी में कुरान की बड़ी अहमियत थी और यही वजह है कि वो ज़माने में मुअज़्ज़ज़ थे। हमें कुरान की तरफ लौटना पड़ेगा। और आगे बढ़िए, हमारी तबाही और बर्बादी की तीसरी वजह सुन्नत से दूरी। अल्लाह के रसूल से पूछा गया, इरबाज इब्ने सारिया की बड़ी मशहूर रिवायत है, अबू दाऊद के अंदर, तिरमिज़ी के अंदर, नसई के अंदर, इब्ने माजा के अंदर। अल्लाह के प्यारे नबी सहाबा के दरमियान तकरीर कर रहे हैं, खुतबा दे रहे हैं। खुतबा बड़ा रुला देने वाला है, बड़ा बलीग है। सहाबा किराम कहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस मौके पर आप हमें कोई नसीहत कर दें। अल्लाह के नबी नसीहत करते हैं, आप फरमाते हैं अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफ़ाइर राशिदीन अल महदीयीन।
ओ लोगो, तुम मेरी सुन्नत पर चलते रहना और मेरे खुलफाए राशिदीन जिस तरीके से मेरी सुन्नत को थामे रहेंगे तुम भी थामे रहना। तमस्सकू बिहा वअद्दू अलैहा बिन नवाजिज, मेरी सुन्नत को अपने डाढ़ के दांतों से मजबूती मजबूती से पकड़ लेना। वमन यइश मिनकुम बादी फसयरा इख्तिलाफन कसीरा, और जो तुम में से मेरे बाद जिंदा रहेगा वो बहुत इख्तिलाफ देखेगा। जब इख्तिलाफ का वो दौर आ जाए तो तुम मेरी सुन्नत को थाम लेना। वइयाकुम व मुहदसातिल उमूर, और दीन के अंदर कोई नया काम निकालने से बचना। फ़इन्ना कुल्ल मुहदसतिन बिदआ, इसलिए कि दीन के अंदर नया निकाला गया काम बिदअत है। आज उम्मत का एक बड़ा तबका बिदात में मुब्तला है। वीडियो आते हैं फेसबुक पर, मस्जिदों में बैठ करके लोग गर्दनें हिला हिला के अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं, नाच रहे हैं, उछल रहे हैं, कूद रहे हैं और दुनिया को बताते हैं साहब ये इस्लाम है। ये कौन सा इस्लाम है? मेरे नबी, मेरे नबी के सहाबा, इस उम्मत के बेहतरीन लोगों ने तो ऐसे इस्लाम को फॉलो नहीं किया। ये कौन सा इस्लाम है जिसको आज हम फॉलो कर रहे हैं? हर महीने में कोई नई बिदत, हर हफ्ते में कोई नई बिदत, और बिदात का कोई सीजन नहीं, बिदात का कोई मौसम नहीं। मेरे भाइयों, अपने आप को बिदात और खुराफात से बचाओ। ये दीन कोई ऐसा नहीं है कि हर हर साल अपडेट होता रहे। ये दीन अपग्रेडेड है, ये दीन ऑलरेडी अपडेटेड है और चौदह सौ साल पहले ये दीन अपडेट हो चुका है। अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुमुल इस्लाम दीना। अल्लाह फरमाता है मेरे बंदों, मैंने तुम्हारे दीन को मुकम्मल कर दिया, अपनी नेमतें तुम पर तमाम कर दी और इस्लाम को तुम्हारे लिए पसंद कर लिया। इसीलिए इमाम मालिक इस आयत को पढ़ के कहा करते थे कि जो ये कहता है कि दीन के अंदर कोई अच्छी बिदअत है, कोई नई बिदअत निकाल के कहता है ये अच्छी बिदअत है, इमाम मालिक कहते हैं फ़क़द ज़ामा अन्ना मुहम्मदन खान रिसाला, वो इंसान ये दावा कर रहा है कि मेरे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिसालत का हक नहीं अदा किया। नऊज़ुबिल्लाह, आपने रिसालत का हक अदा नहीं किया, आपने खयानत से काम लिया, आपने अल्लाह का दीन पूरा नहीं पहुंचाया। बिदअत करने वाला नबी पर यह तोहमत लगाता है, जबकि अल्लाह ने अपने नबी की जिंदगी में अपने दीन को मुकम्मल कर दिया। इमाम मालिक कहते हैं फमा लम यकुन यौमइज़िन दीनन फला यकुनुल यौम दीना, जो चीज मेरे नबी के दौर में दीन का हिस्सा नहीं थी वह आज भी दीन का हिस्सा नहीं हो सकती है। ये इमाम मालिक अपने दौर की बात कर रहे हैं, नबी से सौ साल बाद की बात कर रहे हैं। आज मैं चौदह सौ साल बाद दो हज़ार चौबीस में आपके सामने बैठा हूं। मैं आज आपसे कह रहा हूं जो चीज नबी के दौर में दीन का हिस्सा नहीं थी वह आज भी दीन का हिस्सा नहीं बन सकती। मेरे भाई, सुन्नत से दूर है ये उम्मत और नमाज से भी दूर है। अभी मैं नमाज पढ़ रहा था आपकी मस्जिद पे, पीछे देखा चटाइयाँ बिछी हैं। मुझे नहीं मालूम, हो सकता है मेरी गलतफहमी हो, पीछे इस सर्दी के मौसम में भी चटाइयाँ बिछी हैं। इसका ये इस बात की अलामत लग रही है कि शायद पंजवक्ता नमाजों में पीछे लोग आमतौर से नहीं आते हैं। हो सकता है मैं गलत हूँ, लेकिन इसे अंदर कालीन बिछा है माशाअल्लाह, अब बाहर जो है चटाई बिछी है। इसका मतलब कि अंदर ही से काम चल जा रहा है, बाहर की अभी नौबत नहीं आ पा रही है।
और फजर में तो शायद दूसरी सब की भी नौबत नहीं आती होगी। ये हमारा हाल है, ये हमारा हाल है। और हम साहब बातें बहुत बड़ी बड़ी कर रहे हैं कि हमारी मस्जिदों पर आज बड़ा जो है सितम हो रहा है और हमारी मस्जिदों पर बड़ी गलत निगाहें हैं। मोहल्ले की मस्जिद हम आबाद नहीं कर रहे हैं और हम इधर उधर की मस्जिदों की फिक्र कर रहे हैं। इस मस्जिद को पहले आबाद करो मेरे भाई। इसी मुल्क में पानीपत के इलाके में तीन सौ पैंतीस मस्जिदें थी आजादी के पहले। लोग हिजरत करके चले गए दूसरे मुल्क, पूरा इलाका खाली हो गया, गैर वहां आबाद हो गए। उन तीन सौ पैंतीस मस्जिदों का वजूद जमीन से खत्म कर दिया गया। अगर आपने अपनी मस्जिदों को आबाद नहीं किया, ये बूढ़े, ये बुजुर्ग, ये लाठी लेकर के आने वाले फजर की नमाज में जब तक ये आ रहे हैं, एक वक्त आएगा ये भी नहीं आएंगे। और आज की जो नौजवान नस्ल है कल वो बूढ़ी होगी, तो जैसे आज उसे फजर पढ़ने में मुश्किल आती है, कल बुढ़ापे में भी उसे मुश्किल आएगी और फजर की नमाजों में ताले लगे रहेंगे, अजान देने वाले नहीं मिलेंगे मेरे भाई। मस्जिद तो बना ली शब भर में ईमा की हरारत वालों ने, मन अपना पुराना पापी था बरसों में नमाजी बन न सका। मुसलमान की जिंदगी में नमाज ना हो मेरे भाई, ये पॉसिबल नहीं है। नबी के दौर में मुनाफिकों को भी मस्जिद में आना पड़ता था। मुनाफिक पक्के दुश्मन थे इस्लाम के, नबी को मालूम थे ये दुश्मन है इस्लाम के, मगर मुनाफिकों को ये शो करने के लिए कि हम मुसलमान हैं, मस्जिद में आना पड़ता था। ये अलग बात है कि मुनाफिकों की नमाज में और मुसलमानों की नमाज में बड़ा फर्क था। क्या फर्क था? कुरान कहता है वَइज़ा क़ामू इलस्सलाति क़ामू कुसाला युराऊन अन्नास वला यज़कुरून अल्लाह इल्ला क़लीला। ये मुनाफिक लोग नमाज में बड़ी मुश्किल से आते हैं, बड़ी काहिली करके। पौने आठ बजे ईशा की जमात है तो ये साहब बड़ी मुश्किल से टेक टेका के सात पचास पे पचपन पे बिल्कुल आखिर में पहुंचते हैं। सर्दी इतनी है साहब, सर्दी इतनी है, ठंडे ठंडे पानी से वजू करना है, बड़ी मुश्किल से आते हैं। ये लंगड़ाते हुए और बड़े जो है कांपते हुए कैसे कैसे मस्जिद में आते हैं। और उसके बाद अल्लाह का बहुत कम जिक्र करते हैं। इनको नमाज बड़ी भारी गुजरती है। अगर आपको भी नमाज भारी गुजरती है तो कुरान ने मेयार बता दिया कि नमाज उसी को भारी गुजरेगी जिसके ईमान में कमी होगी। वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह व इन्नहा लकबीरतुन। अल्लाह ने कहा नमाज बड़ी भारी चीज है, किसके लिए? इल्ला अलल खाशीन, जो अल्लाह से डरते हैं उनको छोड़ के बाकी सबके लिए भारी है। मेरे भाई दुआ करो नमाज हमारे लिए हल्की हो जाए, नमाज हमारे लिए ऐसी हो जाए कि अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि कयामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला सात तरीके के बंदों को अपने अर्श का साया देगा। उन सात तरीके के बंदों में एक बंदा वो भी होगा, व रजुलुन क़ल्बुहु मुअल्लकुम बिल मसाजिद, जिसका दिल मस्जिद में अटका हो, जिसकी एक टाइम की नमाज भी छूटी हो तो उसको टेंशन हो कि मेरी नमाज कैसे छूट गई, वो पहले जल्दी से उस नमाज को पूरा करे, उसका दिल मस्जिद में लगा हो। मेरे भाई जिस नबी से हम मोहब्बत करते हैं उस नबी को नमाज से बड़ा लगाव था, बड़ा ताल्लुक था। और अल्लाह के प्यारे नबी अपने आखिरी वक्त में अपने वफात के पहले उम्मत को सबक देते हैं कि मेरी उम्मत के लोगों, अस्सलात अस्सलात वमा मलकत ईमानुकुम, नमाज का ख्याल रखना।
और आगे बढ़िए, हमें और आपको अगर अपनी बर्बादी और तबाही के हालात को अगर सुधारना है तो हमें मुत्तहिद भी होना पड़ेगा, मुत्तहिद भी होना पड़ेगा। भाई बनारस में अल्हम्दुलिल्लाह एक बड़ी अच्छी कोशिश हुई है, दुआ कीजिए अल्लाह कामयाब करे। तमाम मसलक के उलमा ने एक प्लेटफॉर्म बनाया है मुत्तहिदा उलमा कौंसिल के नाम से। उसमें तमाम जो मुसलमानों के मकतब फ़िक्र के उलमा हैं वो सब, मैं भी उसमें शामिल हूँ, हमारे और भी तमाम उलमा हैं। और अभी उसका एक प्रोग्राम भी होने वाला था अट्ठाईस तारीख को, शायद हालात को देख करके उसको आगे बढ़ा दिया जाए। तो समाज के बहुत सारे मसाइल हैं, मिल्लत के बहुत सारे मसाइल हैं, जिसके लिए हमें मुत्तहिद होने की ज़रूरत है, हमें एक होने की ज़रूरत है। और ये एक हम कैसे हो सकते हैं? कुरान ने उसका भी नुस्खा बता दिया, वाअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीया, अल्लाह की रस्सी को मिल करके थाम। जब तक हमारे हाथों में अल्लाह की रस्सी नहीं आएगी हम मुत्तहिद नहीं होंगे। हो भी जाएंगे तो दिल में दूरी रहेगी। दिल को एक करना है, अल्लाह की रस्सी को थाम लो। अल्लाह की रस्सी क्या है? अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्नी क़दर क़द तरक्तु फीकुम शैअैन, मैं दो चीजें तुम्हारे बीच में छोड़ के जा रहा हूं, लन तज़िल्लू बादहुमा, उसके बाद तुम कभी गुमराह नहीं हो सकते। किताब अल्लाह व सुन्नती, एक अल्लाह की किताब है और एक मेरी सुन्नत है। और ये बात याद रखो, बाज़ लोग ये समझते हैं साहब कुरान अलग है सुन्नत अलग है, कुरान पर हम अमल कर लें, सुन्नत पर अमल करने की जरूरत नहीं है, हदीस पर अमल करने की जरूरत नहीं है। कुरान और हदीस ये लाजिम और मलजूम है। जब तक दोनों को मिला करके हम अमल नहीं करेंगे शरीयत पर अमल नहीं कर सकते। कुरान कहता है नमाज पढ़ो, नमाज का तरीका नबी बताते हैं। कुरान कहता है नमाज कायम करो, नमाज कितनी रकात पढ़ना है, कब पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, ये सारी डिटेल आपको हदीस में मिलेगी, सुन्नत में मिलेगी। इसलिए कुरान और सुन्नत दोनों के मजमुए का नाम अल्लाह की रस्सी है। अल्लाह की रस्सी को मिल करके थाम लो, सारा झगड़ा खत्म हो जाएगा। फला वरब्बिका ला युमिनूना, अल्लाह अपनी कसम खा के कुरान में कहता है, ऐ नबी आपके रब की कसम, ला युमिनूना, ये लोग मोमिन नहीं हो सकते, हत्ता युहक्किमूका फीमा शजरा बैनहुम, जब तक अपने सारे झगड़ों में ऐ नबी आपके फैसले को आखिरी फैसला न तस्लीम कर लें, आपके डिसीजन को आखिरी डिसीजन न मान लें। तो इख्तिलाफ को खत्म करना पड़ेगा। और आगे बढ़िए, जात पात का भी हमारे यहां बड़ा मसला है। कोई अंसारी है, कोई शेख है, कोई खान है, कोई मंसूरी है, कोई कुरैशी है। ठीक है भाई, बरादरियां हैं, बटी हुई हैं। मगर साहब मैं बाज़ इलाकों में गया, मस्जिद में दाखिल हुआ, एक साहब से पूछा भाई ये कैसी मस्जिद है? बोले ये कुरैशियों की मस्जिद है, कुरैशी लोगों की अलग मस्जिद है। कहीं पर मैं गया, बोले ये नाई बरादरी की अलग मस्जिद है, यहाँ पठान लोग नमाज नहीं पढ़ सकते। क्या है भाई, मेरे नबी ने इस बरादरीवाद को, इस कास्टिज्म को खत्म किया था। मेरे नबी के सहाबा में सलमान फारसी ईरान से आए हुए हैं, वो भी मेरे नबी के सहाबा में शामिल हैं। रोम से सुहैब रूमी आए हैं, वो भी मेरे नबी के सहाबा में शामिल हैं। बिलाल हबशा के रहने वाले, वो भी मेरे नबी के सहाबा में शामिल हैं। और ऐसा नहीं है कि किसी की कास्ट की बुनियाद पर और किसी की कौमियत की बुनियाद पर किसी के साथ कोई भेदभाव हो। अल्लाह के नबी अपने हज्जतुल वदा के खुतबे में, अपने आखिरी खुतबे में उम्मत को यह सबक देते हैं, अय्युहन्नास कुल्लुकुम मिन आदम व आदम मिन तुराब। ऐ लोगों, तुम सब आदम की औलाद हो और आदम मिट्टी से पैदा हुए हैं। किसी भी बिरादरी का इंसान हो, किसी भी कास्ट और ज़ात से ताल्लुक़ रखता हो, सब आदम की संतान है, सब एक फैमिली के सदस्य हैं, सब एक खानदान के लोग हैं। और आगे आपने फरमाया, अला ला फज़ल लिअरबिय्यिन अला अजमिय्यिन वला लिअजमिय्यिन अला अरबिय्यिन। ओ लोगों, किसी अरब के रहने वाले को किसी बाहर के रहने वाले के ऊपर कोई फजीलत हासिल नहीं है, किसी अजमी को किसी अरबी के ऊपर कोई फजीलत हासिल नहीं है, किसी गोरे को किसी काले पर, किसी काले को किसी गोरे पर कोई फजीलत हासिल नहीं है। ये इस्लाम का एजाज था कि आज भी आप हरम का मंजर देखें, हज और उम्रा का मंजर देखें, अफ्रीका का काला भी है, अमेरिका का गोरा भी है, इंडिया पाकिस्तान का उर्दू हिंदी बोलने वाला भी है, बांग्लादेश का बंगाली भी है, सबकी जुबानें अलग हैं, सबके रंग अलग हैं, मगर सब एक ड्रेस में हैं और सब एक साथ नमाज पढ़ रहे हैं, सब एक इमाम के पीछे नमाज पढ़ रहे हैं। बंदो मोहताज गनी एक हुए, तेरे दरबार में पहुंचे तो सभी एक हुए, एक ही सब में खड़े हो गए महमूद व अयाज, न कोई बंदा रहा न कोई बंदा नवाज। हमें इस बरादरीवाद के जहर से भी उठना होगा मेरे भाइयों। ठीक है, हम अपनी बरादरी को अगर हम हम ये समझते हैं साहब हम हमारी एक बरादरी और हम अपनी बरादरी को अच्छा समझते हैं, आप दूसरों को हकीर मत समझिए, दूसरों को नीचा मत समझिए और बरादरी की बुनियाद पर किसी की तहकीर मत कीजिए, ये इस्लाम की तालीम नहीं है। और एक दो चीजें और बयान करके बात खत्म कर रहा हूं। शादी ब्याह का हमारा निज़ाम भी अब हमें इस्लाह करने की जरूरत है मेरे भाई, इसलिए कि अब हालात बहुत खराब हो रहे हैं। शादी ब्याह की हमारी ये बेइतदाली, ये फजूल खर्ची, ये रस्म रिवाज के बखेड़े आज हमारे नौजवानों को गलत रास्तों पे लेके जा रहे हैं, हमारी बच्चियों को गलत रास्ते पर लेके जा रहे हैं। अगर हमने निकाह को आसान नहीं किया, और इस इस रस्म रिवाज के जाल से माँ बहनों से कहना चाहता हूं, आपकी जिम्मेदारी ज्यादा है, शादी ब्याह में आपकी बात ज्यादा चलती है, आप कदम आगे बढ़ाएं, आप कह दें कि मेरे घर में शादी सुन्नत के मुताबिक होगी, मेरे मैं अपनी बहू, मैं दीनदार बहू लाऊंगी, मैं कोई जहेज का एक पैसा अपने घर में आने नहीं दूंगी। जिस दिन सास की ये सोच बन जाए, जिस दिन मां की ये सोच बन जाए और दीनदारी को तरजीह दे दे मां अपने बच्चे के लिए, उस उस दिन के बाद से सास बहू के झगड़े इंशाअल्लाह बंद हो जाएंगे। आज हालात ये हैं, निकाह होता है, एक महीने के बाद फोन आता है, मौलवी साहब वो जो एक पिछले महीने आपने निकाह पढ़ाया था बड़ा झगड़ा चल रहा है, बड़ा आपस में कहा सुनी हो गई है, लड़की मायके जाके बैठ गई। आज हालात ये हो रहे हैं, आज निकाह में ठहराव नहीं है और रिश्तों में बरकत नहीं है। क्यों? क्योंकि बुनियाद दीन पर नहीं है। न रिश्ता करने के टाइम हम दीनदारी देखते हैं, न शादी ब्याह के पूरे निज़ाम में आप देखें सिर्फ मौलवी साहब से, काजी साहब से निकाह पढ़ाया जाता, बस यही एक काम सुन्नत के मुताबिक होता है, बाकी सर से पैर तक पूरा सुन्नत की खिलाफ वर्जी हो रही है। कहीं वीडियो रिकॉर्डिंग हो रही है, औरतों में गैर मर्द जा करके औरतों में कैमरा ले लेकर के रिकॉर्डिंग कर रहा है, बेहयाई हो रही है, बेपर्दगी हो रही है, और कहीं कहीं आप देखें नाच गाना तक हो रहा है मुसलमानों की शादियों में। ये हालात है मेरे भाई। उसके बाद हम कहते हैं साहब हमारे यहाँ रिश्तों में जो है बड़ी लड़ाइयाँ हैं और बड़ी कश्मकश है, कहाँ से बरकत आएगी और कहाँ से सुकून आएगा? मेरे भाइयों अपने निकाह और शादी ब्याह के सिस्टम को आसान कीजिए और आगे बढ़िए। हमारी तबाही और बर्बादी की एक बहुत बड़ी वजह यह भी है, अपने उलमा से हम कट गए। आज हम फेसबुक और सोशल मीडिया पर नाम निहाद सो कॉल्ड अपने आप को स्कॉलर कहने वाले मुफ्तियों के चक्कर में फंस गए। अपने इलाके के मुस्तनद उलमा, जो हमारे इलाके में कुरान और हदीस के जानकार उलमा हैं, उनको हम किसी खातिर नहीं लाते और हम कहते साहब हमारे पास फेसबुक पर एक से एक मुफ्ती और अल्लामा भरे पड़े हैं। मेरे भाइयों याद रखो, फेसबुक की दुनिया, सोशल मीडिया की दुनिया, यूट्यूब की दुनिया बहुत वसी दुनिया है, हर तरीके के लोग हैं, हर फिक्र के लोग हैं। आप अपने मुस्तनद उलमा, जो रब्बानी उलमा हैं, जो कुरान और हदीस के जानकार उलमा हैं, उनके साथ अपना ताल्लुक जोड़े रखिए और उलमा के दर्स में शामिल होइए। ये वीडियो रिकॉर्डिंग हो रही है, जो हमारे भाई बाद में इसकी रिकॉर्डिंग को सुनेंगे उनसे भी कहूंगा, जब आपके इलाके में कोई प्रोग्राम हो, कोई आलिम आपके इलाके में आता हो, आप ये ना करें कि साहब हम बाद में सुन लेंगे, हम लाइव सुन लेंगे, हम मोबाइल पर सुन लेंगे। मोबाइल पर सुनने पर और लाइव सुनने पर इस मजलिस की बरकत आपको नसीब नहीं होगी। यहां आप इस मस्जिद में आए हैं, अल्लाह के घर में आए हैं, ये ये बरकत वाली मजलिस है मेरे भाई। फरिश्तों ने इस मजलिस को घेरा हुआ है, इस इस मजलिस पर अल्लाह की सकीनत उतरती है। ऐसी मजलिसों में जाओ जहां इल्म की बात होती हो, जहां कुरान और सुन्नत की बात होती हो, जहां इस्लाह की बात होती हो। ऐसी मजलिसों में हमें जाना चाहिए और अपने उलमा से जुड़ना चाहिए। अल्लाह फरमाता है वमा कान रब्बुका लियुहलिकल कुरा बिज़ुल्मिन व अहलुहा मुस्लिहून। आपका रब किसी बस्ती को हलाक नहीं करेगा जब तक उस बस्ती में इस्लाह करने वाले लोग मौजूद हों, जब तक उलमा मौजूद हैं, जब तक उलमाए हक मौजूद हैं, जब तक उलमाए रब्बानी मौजूद हैं, जब तक कुरान और सुन्नत की बात करने वाले उलमा मौजूद हैं, तब तक इंशाअल्लाह बिदत को बिदत कहा जाता रहेगा, शिर्क को शिर्क कहा कहा जाता रहेगा, गंदगी को गंदगी कहा जाता रहेगा और पाकी को पाकी कहा जाता रहेगा। जिस दिन उलमा खत्म हो जाएंगे, जिस दिन ये मुस्लिहीन खत्म हो जाएंगे, ये तबाही की दस्तक होगी। और मेरे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस दौर की तरफ इशारा करते हुए फरमाया कि हत्ता इज़ा लम युबक़ि आलिमन इत्तख़ज़ अन्नासु रुऊसन जुहाला, जब उलमा खत्म हो जाएंगे लोग जाहिलों को अपना सरदार और पेशवा बना लेंगे।
मेरे भाइयों, अपने उलमा से अपने ताल्लुक़ को मजबूत कीजिए। ये चंद इस्लाह की बातें थी। इसमें जो सरे फहरिस्त जो चीज़ थी, जो सबसे पहली चीज़ थी कि हम अपने ईमान और अकीदे की फ़िक्र करें, हम नमाज से अपना ताल्लुक़ जोड़ें, हम कुरान से अपना ताल्लुक़ जोड़ें, बिदात से दूर होकर के सुन्नत से अपना ताल्लुक़ जोड़ें और इसी तरीके से आपस में इत्तेहाद व इत्तेफाक पैदा करें, शादी ब्याह के सिस्टम को आसान करें, ज़ात बिरादरी की तकसीम से ऊपर उठें और अपने उलमा से अपने ताल्लुक़ को जोड़ें। ये चंद बातें थी। चूँकि वापस भी जाना है, बनारस लंबा सफ़र है, रास्ते में जब हम लोग आ रहे थे तभी काफ़ी कोहरा था और ड्राइवर साहब ने कहा कि जितना जल्दी मुमकिन हो निकल चलें, तो मेरे ख्याल से सवा नौ बज रहे हैं और मैंने ये सोचा था कि प्रोग्राम में मगरिब के बाद पहुँचेंगे और आठ बजे तक रवाना हो जाएंगे, लेकिन सवा नौ हो रहे हैं। दुआ कीजिए अल्लाह ताला इस सर्दी के मौसम में, जो कि अभी मौसम वालों की रिपोर्ट है कि बनारस में और पूर्वांचल में जो है कई सालों के बाद इतनी ख़तरनाक सर्दी पड़ी है, इस सख्त सर्दी के मौसम में इस इलाके के जो हमारे भाई, आ, मैं नाम नहीं जानता, बहुत सारे लोगों को हमारे शेख अब्दुल्ला साहब जानते होंगे, जिनकी कोशिशों से और मेहनतों से ये प्रोग्राम मुनक़िद हुआ है और जिन्होंने इसमें किसी भी किस्म का ताउन किया है, अल्लाह ताला उनकी इस कोशिश को कबूल फरमाए। रब्बुल आलमीन हमारे जमा होने को, हमारे उठने बैठने को, सुनने सुनाने को कबूल फरमाए। ये एक सवाल आया है कि वालिद की मिल्कियत और मीरास में बेटी का क्या हक है, कुरान और हदीस की रोशनी में जवाब दें। बिल्कुल साफ कुरान की आयत मौजूद है कि लिज़्ज़कर मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन, कि बेटे को जो हक मिलेगा वो बेटियों का डबल मिलेगा। मान लीजिए कोई इंसान अगर उसका इंतकाल हुआ है और उसकी दो बेटियां हैं और एक बेटा है, तो जितना एक बेटे को मिलेगा उतना मिला करके दोनों बेटियों को मिलेगा, यानी बेटे को बेटी का डबल मिलेगा, एक बेटी को जो मिल रहा है उसका डबल बेटे को मिलेगा, उसी रेशियो से जितने बेटे बेटी होंगे उसको बांट दिया जाएगा। और ये कुरान की आयत, अब इसको कोई नहीं दे रहा है तो ये वो जुल्म कर रहा है। बाप का जो तरका है, बाप ने जो भी छोड़ा है, कपड़ा भी छोड़ा है, जेवर भी छोड़ा है। हमारे यहाँ कहीं कि मैंने ये भी देखा कि माँ जो जेवर छोड़ती है खाली बेटियों को दिया जाता है, वो भी गलत है। माँ ने अगर जेवर छोड़ा है तो सिर्फ बेटियों का हक नहीं है। ज़मीन जायदाद बाप को दे दी, बेटों को दे दी जाए और जेवर बेटियों को दे दी जाए, ऐसा नहीं है। कुरान ने जो वरासत के हुकूक बयान किए हैं वो सारी चीज़ों में है। बाप का कुल तरका, माँ का कुल तरका, उसमें जिसका जो हक है वो हमें दे देना चाहिए। और ये कोई ऑप्शनल नहीं है कि दे दो तो चलेगा, ना दो तो कोई हरज की बात नहीं, ऐसा नहीं है। अल्लाह ने जहां वरासत का मसला बयान किया, अल्लाह ने कहा तिल्क हुदूदुल्लाह, ये अल्लाह ताला की लिमिट्स हैं, ये अल्लाह ताला की रेगुलेशंस है, ये अल्लाह ताला का कानून है। और आगे फरमाया वमन यासिल्लाह व रसूलहू व यतअद्द हुदूदहू युदखिलहु नारन खालिदन फीहा, जो अल्लाह की नाफरमानी करेगा, रसूल की नाफरमानी करेगा और अल्लाह के कानून को तोड़ेगा, ये वरासत का मसला बयान करके अल्लाह ये बात कह रहा है।
हम और आप दुआ कर रहे हैं, अल्लाह से मदद मांग रहे हैं, कहाँ से अल्लाह की मदद आएगी? हर घर में भाई बेट बहन का हक मार के बैठा है, हर घर में बेटा बेटी का हक मार के बैठा है। मेरे भाइयों, वरासत का हक भी जो है अल्लाह ताला का कानून है, वो हम सबको देना चाहिए। नहीं देंगे तो अल्लाह ताला क्या पकड़ होगी। अब ये सवालात तो कई एक आ रहे हैं। क़यामत के दिन अल्लाह ताला फ़र्ज़ नमाज का हिसाब लेंगे, अगर उसमें कमी होगी तो सुन्नत और नफिल से पूरा कर दिया जाएगा। आज के ज़माने में बहुत सारे लोग सुन्नत नफिल नहीं पढ़ते, अगर उनकी फ़र्ज़ नमाज में कमी होगी तो किस चीज़ से पूरा किया जाएगा? देखिए, ये तो हदीस में आता है कि फ़र्ज़ में अगर कमी होगी तो नफिल से पूरी की जाएगी। अब कोई नफिल नहीं पढ़ रहा है, सुन्नत नहीं पढ़ रहा है, तो उसकी कमी किस चीज़ से पूरी होगी? तो जाहिर है कि अल्लाह ताला क्या फिर वो पकड़ होगी उसकी, उसको गुनाह होगा। अब उसकी कमी किस चीज़ से पूरी होगी इसका तो कोई हदीस में बयान नहीं किया गया है। मगर ये बात है कि हमें जिस तरीके से हम फ़र्ज़ की पाबंदी करते हैं, हमें सुनन और नवाफिल की भी पाबंदी करनी चाहिए। अब उसमें दो मसला है। कुछ लोग क्या समझते हैं साहब के नफिल नमाज को एकदम कंपलसरी बना लेते हैं कि मगरिब के मिसाल के तौर पर मगरिब में तीन रकात फ़र्ज़ है और दो रकात सुन्नत है, दिन और रात में बारह रकात नमाज सुन्नत है, जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत पाबंदी से पढ़ते थे और हमें भी पाबंदी से पढ़ना चाहिए। उसके अलावा जो हम पढ़ें दो दो रकात करके वो नफिल है। तो अब कुछ लोग क्या करते हैं कि पाँच दो सात, तीन फ़र्ज़, दो सुन्नत और दो नफिल, तो वो बिल्कुल कंपलसरी बना लेते हैं कि भाई ये दो नफिल पढ़ना बिल्कुल ज़रूरी है, तो ज़रूरी समझना भी ठीक नहीं है। और कुछ लोग कभी नहीं पढ़ते हैं कि साहब क्या ज़रूरत है, हम तो माशाअल्लाह ऐसे ही एकदम जो है बख्शे बख्शाएं, हमको क्या ज़रूरत है नफिल पढ़ने की, तो ये भी गलत है। अल्लाह ताला सबसे ज़्यादा फ़राइज़ के ज़रिए बंदा अल्लाह की मोहब्बत जो हासिल करता है फ़राइज़ से हासिल करता है, और फ़राइज़ के बाद फिर सेकंड नंबर पे नवाफिल आती है। तो पहले फ़र्ज़ को पूरा करो और फ़र्ज़ के बाद फिर नवाफिल और सुन्नत का भी एहतमाम करो। और कम से कम पाँचों टाइम की नमाज में, फ़जर की नमाज में दो रकात सुन्नत, ज़ुहर में फ़र्ज़ के पहले चार और फ़र्ज़ के बाद दो, मगरिब में फ़र्ज़ के बाद दो और इशा में फ़र्ज़ के बाद दो, ये टोटल बारह रकात सुन्नत है। ये जो पाबंदी से पढ़ता है, हज़रत उम्मे हबीबा की हदीस है सही मुस्लिम के अंदर कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जो ये बारह रकात पाबंदी से पढ़ता है, बनल्लाहु लहू बैतन फिल जन्नत, अल्लाह उसके लिए जन्नत में घर बनाता है। अल्लाह जन्नत में घर बनाता है उसके लिए, उसको जन्नत में घर मिलेगा। तो ये बहुत बड़ी बात है, इसकी हम सबको पाबंदी करना चाहिए। अल्लाह का हुक्म है कि नमाज के लिए मस्जिद जाओ तो जीनत बना कर जाओ, टोपी कुर्ता पहन कर जाओ। आजकल टोपी ना लगाकर बनियान पहन के जाते, इसका क्या हुक्म है? अल्लाह ने ये तो नहीं कहा टोपी कुर्ता पहन के जाओ, अल्लाह ने कहा जीनत अपना के जाओ। अब जीनत में क्या है कि जो लिबास हमारे यहाँ एक अच्छा लिबास माना जाता है, एक शरीफ आदमी का लिबास माना जाता है, जिस लिबास में आदमी एक दूसरे से मिलता जुलता है, वो लिबास अपना के जाए। अब हमारे यहाँ साहब कुर्ता पायजामा का रिवाज है तो ठीक है, कुर्ता पायजामा पहन के जाओ। साउथ में आप चले जाएं, केरल वगैरह में, वहाँ इमाम साहब पैंट और शर्ट पहन के खुतबा दे रहे हैं, वहाँ उनका वो लिबास है। बहुत सारे इलाकों में जुब्बा, पूरा लंबा वाला जुब्बा पहनते हैं। तो वो ड्रेस जो होता है, शरीयत ने किसी ड्रेस की पाबंदी नहीं की है। अलबत्ता अब उसमें टोपी का जिक्र आया, तो टोपी भी हमारे यहाँ शरीफ इंसान के ड्रेस में शामिल है। तो जिस तरीके से आप एक मुकम्मल ड्रेस और मुकम्मल लिबास आप जब पहनते हैं एक मुसलमान के तौर पर, तो टोपी भी लगाते हैं। तो आप मस्जिद में भी आए तो टोपी लगा के आएँ। अब कभी ऐसा हुआ कि टोपी नहीं मिल रही है, टोपी नहीं है, तो हमारे यहाँ बाज़ औरतों का ये कहना है कि साहब नंगे सर जब आदमी नमाज़ पढ़ता है तो शैतान बैठ जाता है, तो वो गलत बात है, शैतान नहीं बैठता है, लेकिन टोपी आप लगा करके आए तो बेहतर है। अलबत्ता कहीं कहीं मस्जिदों में रेडीमेड टोपी रखी रहती है, वो साहब बरसों की महीनों की गर्दो गुबार और धूल उस पर जमी है, और आदमी मस्जिद में आया टोपी नहीं उसकी जेब में, तो वो जल्दी से क्या करता है, वो प्लास्टिक वाली टोपी लगा लेता है। तो ये ये एक दूसरी ज़्यादती हो गई, ये इंतहा हो गई। टोपी को फ़र्ज़ समझना कि टोपी के बगैर नमाज नहीं होगी, टोपी नहीं है तो साहब वो दस्ती और रुमाल लोग बांध लेते हैं, इतना उसको कंपलसरी समझना ये भी गलत है। और बाज़ लोग जानबूझ करके उन्होंने एक फैशन बना लिया कि बगैर टोपी की मस्जिद में आते, ये भी सही नहीं है। टोपी हमारे मुस्लिम कल्चर का, हिंदुस्तान के मुस्लिम कल्चर का एक हिस्सा है। और अल्लाह ताला ने कहा खुज़ू ज़ीनतकुम इंद कुल्ल मस्जिद, जब मस्जिद में आओ तो अपनी ज़ीनत को अपना लो। तो ज़ीनत में जो हमारा एक कल्चरल ड्रेस है, जिस लिबास में एक शरीफ मुसलमान नज़र आता है, उसमें टोपी भी शामिल है, तो हम टोपी लगा के आएँ। सर्दियों का मौसम है, आप ये मोटी वाली टोपी भी लगा के आ सकते हैं, मैंने ये लंबी वाली टोपी लगाई ये भी लगा सकते हैं, गोल भी लगा सकते हैं, टोपी का कोई मसला नहीं है। उसको बहुत ज़रूरी समझना भी मुनासिब नहीं है और उसको बिल्कुल उससे बेनियाज हो जाना ये भी मुनासिब नहीं है। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। ये चंद सवालात थे। अल्लाह ताला हम सबको कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। रब्बुल आलमीन आज की इस मजलिस को कबूल फरमाए और हमारे दिलों में एक दूसरे की उल्फत और मोहब्बत पैदा फरमा दे। अल्लाह सही अक़ीदे पर हम सबको कायम रखे और मरते दम तक अल्लाह ताला तौहीद और ईमान पर कायम रखने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। आमीन। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।
जज़ाकुमुल्लाह व अहसनुल जज़ा। आप तमाम हज़रात का बहुत बहुत शुक्रिया। इस ऐलान के साथ प्रोग्राम के इख्तिताम का ऐलान किया जाता है कि इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ बतारीख़ दो फरवरी बरोज़ जुमा बाद नमाज़ इशा मौज़ा मदना पार में फ़ज़ीलतुश शेख सरफराज़ अहमद साहब फ़ैज़ी हफ़िज़हुल्लाह जो मुंबई से तशरीफ़ ला रहे हैं उनका ख़िताब होगा। और चार फरवरी को इंशाअल्लाह शेख का ख़िताब आपके इसी इलाके मौज़ा बंदी कला में होगा। आप तमाम हज़रात से गुजारिश है कि इस तरह के दीनी प्रोग्रामों में हत्तल इम्कान आप पहुँच करके उलमा के मवाइज़ हसना से मुस्तफ़ीद हों। मैं आप तमाम हज़रात के शुक्रिये के साथ, शेख के शुक्रिये के साथ आज के इस प्रोग्राम के इख्तिताम का ऐलान करता हूँ। सुबहानक अल्लाहुम्मा रब्बना व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।